John Wick chapter 4 में हमें John Wick और हाई टेबल के दरमियान जंग आखिरी शिद्दत तक पहुंच जाती है। ग्लोबल लेवल पर होने वाली जंग ने इस फिल्म को अपने वक्त की बेहतरीन एक एक्शन फिल्मों में से एक बना दिया। फ्रेंचाइज की ताज़ा तरीन फिल्म जो पहले की ही स्टोरी, कैरेक्टर और हिस्ट्री को बयान करती है। चैप्टर 4 में हमें एक नया विलन देखने को मिलता है जो John Wick की जिंदगी को नरक बना देता है, जिसे वह पीछे छोड़ना चाहता है। John Wick फ्रेंचाइज अपने martial art, high quality action sequence के लिए जानी जाती है। John Wick फ्रेंचाइज में जॉन अब तक न काबिल शिकस्त है, जो कुत्तों से प्यार करता है। इस फ्रेंचाइज की शुरुआत अपने कुत्ते के मौत का बदला लेने के साथ होती है। John Wick Chapter 4 को समझने के लिए आपको John Wick चैप्टर 3 के आखिर में क्या हुआ यह समझना होगा। John Wick चैप्टर 3 में आपने देखा कि John Wick एल्डर के लिए लड़ता है, जो कि असैसिन वर्ल्ड का लीडर है। अपने एक्सकम्युनिकेटेड स्टेटस को बदलने और दुनिया के हर हत्यारे को अपनी राह से हटाने और हाई टेबल के लिए नई सिरे से अपनी वफादारी को साबित करने के लिए अपने दोस्त विंस्टन, इयान मैकशेन को मारना है। John Wick ने इसे करने से इनकार कर दिया और इसके बजाय विंस्टन और लैंस रेडिक के साथ मिलकर the continental hotel के लिए लड़ाई लड़ी। हालांकि विंस्टन ने खुद को बचाने और कॉन्टिनेंटल NYC को फिर से हासिल करने के लिए जॉन को एक छत से गोली मारकर मारने की कोशिश की, लेकिन बॉवरी किंग ने जॉन की जान बचाई और उसे दूर छिपा दिया ताकि ठीक होकर हाई टेबल से बदला ले सकें। John Wick Chapter 4 वहीं से शुरू होती है जहां से चैप्टर 3 खत्म होती है। John Wick ठीक होकर अपने पैरों पर वापस आ गया और हाई टेबल से बदला लेने के लिए तैयार है। चैप्टर 4 में हम जॉन को बहुत से दुश्मनों से लड़ाई लड़ते हुए देखते हैं, जिसकी शुरुआत एल्डर की वापसी से होती है। शुरुआती सीन में जॉन एल्डर के पास लौटता है, जबकि मोरक्को के रेगिस्तान में एक एल्डर जो एक ऊंची मेज के ऊपर बैठता है। जॉन उसे मारकर अपनी शादी की अंगूठी वापस लेता है जो पिछले एल्डर ने उससे ली थी। जॉन अपने हर चीजों को वापस लेना चाहता है और इन चीजों के लिए बहुत जज्बाती है। जवाब में हाई टेबल अपने एक मेंबर को न्यूयॉर्क कॉन्टिनेंटल होटल के मैनेजर विंस्टन के पास भेजता है और विंस्टन को बताता है हाई टेबल ने John Wick को मारने के लिए उसे कुछ भी करने की इजाज़त दी है। दोनों को मार्कस के पास ले जाया जाता है, जो John Wick को मारने में नाकाम रहने पर विंस्टन को सजा देता है और उसे अपनी ड्यूटी से हटाकर उसे एक्सकम्युनिकेटर डिक्लेयर करता है।
इससे पहले कि वह अपनी आज़ादी हासिल कर सके, John Wick को एक नई दुश्मन का सामना करना है जिसका नाम मार्कस है, जिसके साथ दुनिया भर की शक्तिशाली आर्मी है। मार्कस John Wick के पुराने दोस्तों को दुश्मनों में बदल देता है। John Wick हाई टेबल से भागता फिर रहा है, लेकिन उसकी हरकतों से होने वाला नुकसान उसके बाकी बचे दोस्तों को खतरे में डाल देता है। हाई टेबल John Wick को मारने के लिए मार्कस को जिम्मेदारी दी है। मार्कस के तरीके बेहद सफाक साबित होते हैं। आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल ड्रीम वर्क को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की अपडेट के लिए बेल आइकॉन को प्रेस करें। कॉन्टिनेंटल होटल को तबाह करके मार्कस लैंस रेदिक को John Wick की मदद करने पर मार देता है। मार्कस John Wick को मारने के लिए केन को रिटायरमेंट से बाहर निकालता है। केन एक अंधा रिटायर्ड हाई टेबल असैसिन है। मार्कस केन को अपने पुराने दोस्त John Wick को मारने की सोपारी देता है, लेकिन केन इनकार करता है तो मार्कस केन की बेटी को मारने की धमकी देता है। न्यूयॉर्क कॉन्टिनेंटल होटल के तबाह होने के बाद जॉन अपने दोस्त शिमाज़ो कोजी द्वारा चलाए जा रहे ओसाका कॉन्टिनेंटल होटल में पनाह लेता है। केन और मार्कस के हत्यारे John Wick को पकड़ने के लिए होटल आते हैं, लेकिन कोजी और उसके आदमी जॉन के बचाव में आते हैं तो लड़ाई शुरू हो जाती है। जॉन बख्तरबंद हत्यारों की आर्मी से लड़ता है। लड़ाई में शिमाजू कोजी की बेटी अकीरा को गोली लग जाती है। केन John Wick को पकड़ लेता है, लेकिन तभी बाउंटी हंटर जिसका नाम मिस्टर नोबडी है, John Wick को केन से बचाता है। केन John Wick को भागने में मदद करने के लिए शिमाजो कोजी को मार देता है और उसकी बेटी अकीरा को जिंदा छोड़ देता है। विंस्टन किंग से मिलता है और कहता है कि वह John Wick से मिलना चाहता है, लेकिन किंग विंस्टन से बोलता है, आखिरी बार जब तुम इससे मिले थे तो तुमने John Wick को गोली मारी थी। तब विंस्टन किंग से बोलता है कि जॉन को इन्फॉर्म करना जरूरी है कि वह खतरे में है। मार्कस बेलगाम हो चुका है और हाई टेबल ने मार्कस को पूरी छूट दी है।
जॉन न्यूयॉर्क लौटता है और चान की कब्र पर विंस्टन से मिलता है। विंस्टन जॉन को मशवरा देता है कि वह रोस्का रोमा से दोबारा अपना रिश्ता जोड़े ताकि मार्कस को चुनौती देने के लिए पुरानी हाई टेबल परंपरा की मांग कर सके। जीतने से जॉन हाई टेबल की गुलामी से आज़ाद हो जाएगा, लेकिन वह सिर्फ एक क्राइम फैमिली का मेंबर बनकर ही चुनौती दे सकता है। जॉन रोस्का रोमा क्राइम सिंडिकेट के बर्लिन हेडक्वार्टर्स आता है, जिसके साथ उसने अपना रिश्ता तोड़ लिया था। दोबारा से फैमिली का हिस्सा बनने के लिए जॉन की मुंह बोली बहन कटिया अपने फादर के कातिल किला हरकान को मारने का काम देती है, जो कि एक हाई टेबल का मेंबर है। जॉन हरकान को मारने के लिए नाइट क्लब में जाता है। जब लड़ाई छिड़ जाती है तो केन और ट्रैकर जॉन की मदद करते हैं। आखिर में जॉन हरकान को मार देता है और अपना दर्जा वापस पा लेता है। विंस्टन जॉन की चुनौती को मार्कस तक पहुंचाता है और जॉन के जीतने पर न्यूयॉर्क कॉन्टिनेंटल होटल को फिर से तामीर करने और उसे दोबारा से मैनेजर बनाने की रिक्वेस्ट करता है। पेरिस में जॉन और मार्कस चुनौती के रूल्स और पैरामीटर का फैसला करते हैं। पुराने कानूनों के तहत सिर्फ एक जिंदा रह सकता है। मार्कस जॉन से बोलता है कि अगर जॉन यह चुनौती जीतता है तो हाई टेबल अपने वचन को पूरा करेगा और जॉन आज़ाद हो जाएगा। अगर जॉन हार जाता है या John Wick दिन के उजाले में बेसिलिका के बाहर उनके सहमत जगह पर नहीं पहुंचता है तो उसे और विंस्टन को गोली से मार दिया जाएगा। बातचीत के दौरान दोनों बारी बारी नंबर वाले कार्ड को पलटते हैं और जो ज्यादा नंबर लेगा वह इस चुनौती के रोल को तय करेगा। मार्कस John Wick के साथ पिस्तौल की लड़ाई में अपनी जगह लड़ने के लिए केन को चुनता है। जॉन केन से एक चर्च मेल मिलता है तो केन जॉन को बताता है कि मेरी बेटी के पैदा होने के बाद मैं इस जिंदगी को छोड़ना चाहता था। तब जॉन को पता चलता है कि केन यह सब अपनी बेटी के लिए कर रहा है। हार्बिंगर मार्कस को कहता है कि फेलियर हाई टेबल की बुनियाद को गिरा देगी और John Wick को हाई टेबल की गुलामी से आज़ाद कर देगी, इसलिए इंसान की ख्वाहिश कभी भी इसकी कीमत से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। किंग जॉन को पिस्तौल और एक नया बैलिस्टिक सूट देने के लिए पेरिस आता है। मार्कस जॉन पर $26 मिलियन का इनाम रखकर पेरिस के सभी हत्यारों को जॉन के पीछे लगा देता है ताकि जॉन को वक्त पर पहुंचने से रोका जा सके। रास्ते में जॉन हत्यारों की भीड़ से लड़ता है। यह हत्यारे जॉन को मारने के लिए अपनी पूरी ताकत लगा देते हैं, जिस पर चैप्टर 2 का John Wick का वह डायलॉग याद आता है जिसमें वह बोलता है, जो भी मेरा पीछा करेगा मैं उन्हें मार डालूंगा।
मैं उन सबको मार डालूंगा। हालांकि जॉन के देर से आने का मतलब केन के लिए डिफॉल्ट जीत होगा। केन जॉन को मारना नहीं चाहता, लेकिन अपनी बेटी की जिंदगी बचाने के लिए केन कुछ भी करने को तैयार है। जॉन हर एक हत्यारे से अपार्टमेंट, कॉम्प्लेक्स, ट्रैफिक सिग्नल और सड़क पर लड़ता है और आखिर में वह 222 सीढ़ियों से नीचे गिर जाता है। लड़ाई में जॉन ट्रैकर के वफादार कुत्ते को बचाता है, बदले में ट्रैकर जॉन का साथ देता है। ड्यूअल के अहम वक्त पर दोनों शिखर पर पहुंच जाते हैं। जॉन और केन 30-30 कदम पीछे जाते हैं और शूट करते हैं। गोलियां उनके दोनों हाथों को छलनी कर देती हैं। इसके बाद दोनों 20-20 कदम से शूट करते हैं। इस बार गोली केन के कमर और जॉन के शोल्डर पर लगती है। आखिरी स्टेप में 10-10 कदम से शूट करते हैं। गोली जॉन के अंतरी में लगती है, जिसकी वजह से जॉन जमीन पर गिर जाता है। जब मार्कस को अपनी जीत नजर आती है तो वह कॉप the grass role के तहत केन के साथ जगह तब्दील करके पिस्तौल छीन लेता है, जब मार्कस जॉन को मारने वाला ही था। तभी विंस्टन ने मार्कस की तवज्जो हटाते हुए उसे बताया कि जॉन ने अभी तक अपनी तीसरी गोली नहीं चलाई है। जॉन मार्कस के सर में गोली मारकर उसे मार देता है। हमारा खलनायक मर जाता है। अपने घमंड में मार्कस इस हकीकत से बेखबर है कि जॉन ने कभी अपना शॉट नहीं लिया था। जॉन और केन दोनों अपने तमाम कर्ज और जिम्मेदारी से आज़ाद हो जाते हैं। केन को अलविदा कहने के बाद जॉन पेरिस के सॉकर कोर पर सनराइज देखने के लिए सीढ़ियों पर बैठता है, लेकिन कुछ देर के बाद गिर जाता है और अपने मरते दम के साथ अपनी बीवी का नाम लेता है। विंस्टन John Wick को इसकी बीवी के बाजों में दफन करता है। बाद में हम जॉन की कबर पर विंस्टन और किंग को देखते हैं, जो कहता है, John Wick प्यार करने वाला बहुत प्यारा हस्बैंड था। किंग पूछता है, क्या जॉन जन्नत में है या जहन्नुम में? जिस पर विंस्टन कहता है, कौन जानता है। लेकिन क्या John Wick सचमुच मर चुका है? हमने कई फिल्में देखी हैं जहां कब्र का पत्थर हमेशा मौत का सबूत नहीं होता। कहा जा रहा है कि फिल्म John Wick की किस्मत का कोई भी इशारा नहीं देती है। जॉन की पूरी जिंदगी हाई टेबल से अपनी आज़ादी हासिल करने में गुजरी है, लेकिन यह कितना अजीब है कि जॉन को आज़ादी मौत के शक्ल में मिली, लेकिन मौत और John Wick का बरसों से करीबी करीबी रिश्ता रहा है।
हॉलीवुड रिपोर्टर के साथ एक हालिया इंटरव्यू में फिल्म के डायरेक्टर ने समझाया कि हम John Wick को आराम देने जा रहे हैं। आपने अगर हमारे चैनल ड्रीम वर्क को अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की अपडेट के लिए बेल आइकॉन को प्रेस करें।